एक छोटी स्माइल और स्ट्रांग विल पावर के साथ aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, Class-9 के NCERT Science Chapter 6 में आज हम उत्तक अर्थात Tissues के बारे में स्टडी करेंगे। Tissue क्या होता है? वे कोशिकाएं जो आकृति में समान होती है तथा किसी कार्य को एक साथ संपन्न करती है, समूह में एक उत्तक का निर्माण करती है। अर्थात Tissues are groups of cells that have a similar structure and act together to perform a specific function. दूसरे शब्दों में कहा जाए तो समान आकृति के कोशिकाओं का समूह जो एक साथ मिलकर किसी कार्य को संपन्न करने में सक्षम हो, उत्तक कहलाता है। लास्ट क्लास में हमने सेल्स का स्टडी किया था, साथ ही जीव में उपस्थित नंबर ऑफ सेल्स के आधार पर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म्स और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म्स के बारे में जाना था। इसके साथ ही हमने डिवीजन ऑफ लेबर के बारे में जाना था। जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म्स होते हैं, इसमें जो डिवीजन ऑफ लेबर की क्रिया होती है वो ऑर्गन्स के द्वारा होता है। ठीक है, जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म्स होते हैं उसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गन्स पाए जाते हैं और इन ऑर्गन्स का फॉर्मेशन जो होता है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ Tissues के द्वारा होता है। इसी चैप्टर में हम इन्हीं Tissues के बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि जो प्लांट है और एनिमल है, तो इस चैप्टर में हम प्लांट और एनिमल में पाए जाने वाले Tissues दोनों के बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले ये हम जानते हैं कि are plants and animals are made of same types of Tissues. क्या एनिमल और प्लांट जो होते हैं वो एक ही प्रकार के Tissues के द्वारा मिलकर बने होते हैं? तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। प्लांट्स और animals जो होते हैं उनमें कुछ डिफरेंसेस होते हैं। तो सबसे पहले हम प्लांट्स और animals में जो बेसिक डिफरेंसेस होता है उसके बारे में जानते हैं। जो प्लांट होता है वो स्टेशनरी होता है अर्थात फिक्स्ड होता है, लेकिन जो animals होते हैं उसमें मूवमेंट करने की क्षमता होती है। मूवमेंट क्यों करता है? तो इन सर्च ऑफ food, भोजन की खोज में करता है, मैटिंग के लिए करता है और शेल्टर अर्थात अपने आवास की खोज में करता है। growth के आधार पर अगर कहा जाए तो प्लांट जो होता है उसमें सिर्फ सर्टेन रीजन में growth होता है, लेकिन जो animals होता है उसमें होल बॉडी में growth होता है। ठीक है, इस आधार पे हम कह सकते हैं कि जो plants होते हैं उसमें सेडेंट्री नेचर होता है, यानी कि एक स्थान पे फिक्स रहने की क्षमता होती है, और जो animals होता है उसमें लोकोमोटिव, लोकोमोशन की क्षमता होती है। ठीक है, अब हम सबसे पहले Plant Tissue के बारे में जानेंगे। तो Plant Tissue जो होता है मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, MERISTEMATIC TISSUE और permanent tissue। ठीक है, तो MERISTEMATIC TISSUE और permanent tissue जो होता है उसको डिफ्रेंशिएट करने का जो आधार होता है वो होता है Cells. MERISTEMATIC TISSUE जो होता है उसके सेल्स में डिवाइड करने की क्षमता होती है, लेकिन जो PERMANENT TISSUE होता है उसमें उसके सेल्स में डिवाइड करने की क्षमता नहीं होती है। ठीक है, तो अब हम MERISTEMATIC TISSUE के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। MERISTEMATIC TISSUE जो होता है उसके जो सेल्स होते हैं वो वेरी active होते हैं। ठीक है, यानी कि उसमें डिवाइड करने की क्षमता होती है। इसमें dense cytoplasm होता है, इसमें थिन सेल वॉल होता है जो सेलुलोज के बने होते हैं, प्रोमिनेंट nuclei होते हैं यानी कि स्पष्ट न्यूक्लियस दिखाई देते हैं, इसमें vacuoles नहीं होते हैं। ठीक है, जो MERISTEMATIC TISSUE होते हैं वो कुछ स्पेसिफिक रीजन्स पे पाए जाते हैं। इन स्पेसिफिक रीजन्स के आधार पे जो MERISTEMATIC TISSUE होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, एपिकल मेरिस्टेम, लेटरल मेरिस्टेम और इंटरकैलरी मेरिस्टेम। तो ये क्या होता है, तो इसे हम इस फिगर के द्वारा जानते हैं। जो एपिकल मेरिस्टेम है, एपिकल मेरिस्टेम plants के अपेक्स पे पाया जाता है, चाहे रूट हो या फिर शूट हो, इसके अपेक्स पे एपिकल मेरिस्टेम पाया जाता है और इसके कारण प्लांट के लेंथ में growth होता है। लेटरल मेरिस्टेम जो होता है प्लांट के लेटरल साइड पे पाया जाता है, इसके कारण प्लांट में, प्लांट के मोटाई में वृद्धि होती है। थर्ड जो है इंटरकैलरी मेरिस्टेम होता है, ये जो होता है plants के नोड यानी कि गांठ के पास पाया जाता है, इसके कारण plants के लेंथ में growth होता है। इंटरकैलरी मेरिस्टेम के कारण जो लेंथ में growth होता है वो बहुत लिमिटेड होता है, बहुत कम होता है। ठीक है, इसके बाद है PERMANENT TISSUE। तो PERMANENT TISSUE क्या होता है कि PERMANENT TISSUE जो होता है उसमें डिवीजन की क्षमता समाप्त हो जाती है। PERMANENT TISSUE जो होता है वो मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, सिंपल PERMANENT TISSUE और कॉम्प्लेक्स PERMANENT TISSUE। ठीक है, तो सिंपल PERMANENT TISSUE और कॉम्प्लेक्स परमानेंट, PERMANENT TISSUE को डिफ्रेंशिएट करने का जो आधार होता है वो टाइप्स ऑफ सेल के आधार पे होता है। जो सिंपल PERMANENT TISSUE होता है उसमें सिर्फ एक प्रकार के सेल्स पाए जाते हैं, लेकिन जो कॉम्प्लेक्स PERMANENT TISSUE होते हैं उसमें दो या दो से अधिक प्रकार के सेल्स पाए जाते हैं।
अब हम सिंपल परमानेंट टिश्यू के बारे में जानते हैं। सिंपल परमानेंट टिश्यू मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं, Parenchyma, collenchyma और sclerenchyma. इन तीनों का डिफ्रेंसिएशन इसके सेल्स के पोजीशन और फंक्शन के आधार पर किया जाता है। Parenchyma जो होता है वो जनरली प्लांट्स के सॉफ्ट पार्ट पे पाया जाता है। यह एक living सेल होता है, ठीक है, और ये living सेल सॉफ्ट पार्ट के epidermis के नीचे पाया जाता है, ठीक है, epidermis के नीचे पाया जाता है। इसका जो मेन फंक्शन होता है स्टोरेज ऑफ food, ठीक है। Parenchyma का मेन काम क्या होता है? food का स्टोरेज करना होता है। कुछ समय कुछ सिचुएशंस ऐसे होते हैं उसमें क्या होता है कि Parenchyma में chlorophyll भी पाया जाता है। chlorophyll क्या होता है? प्लांट जो ग्रीन कलर होता है प्लांट में वो chlorophyll के कारण होता है। तो कुछ Parenchyma ऐसे होते हैं जिसमें chlorophyll पाया जाता है और इस प्रकार के Parenchyma को chlorenchyma कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है collenchyma. तो collenchyma क्या होता है? इसका भी पोजीशन जो होता है वो epidermis के नीचे होता है। यह भी एक तरह का living सेल होता है। इसमें flexibility होता है, allows bending, यह plants को मोड़ने में मदद करता है। तो Parenchyma और collenchyma में जो डिफरेंस होता है वो ये होता है कि जो Parenchyma होता है मोस्टली बहुत ही सॉफ्ट पार्ट्स में पाया जाता है, लेकिन जो collenchyma होता है वो slightly hide part, hard parts में पाया जाता है। स्लाइटली हार्ड पार्ट्स कहने का मतलब हुआ कि जो थोड़ा कड़ा हो, जैसे tendrils, जैसे कुछ लता के जैसा जो पेड़ होता है, जैसे लौकी का पेड़, तो उसमें क्या होता है कि tendrils पाए जाते हैं जिसके द्वारा वो कुछ अन्य पार्ट्स को पकड़ के ऊपर के तरफ जाता है। एक स्प्रिंग के जैसा structure होता है, ये स्लाइटली हार्ड होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, collenchyma पाया जाता है। इसके अलावा ऐसा plants जो climbers हो, तो climbers का जो स्टेम होता है उसमें भी collenchyma पाया जाता है, वो स्लाइटली स्ट्रेंथ प्रदान करता है, ठीक है, और ये थोड़ा बेंड करने में भी मदद करता है। Collenchyma का जो मेन फंक्शन होता है वो क्या होता है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करना, ठीक है। नेक्स्ट है sclerenchyma. तो sclerenchyma जो होता है वो मुख्य रूप से हार्ड एंड टफ पार्ट्स में पाया जाता है। इसके जो सेल्स होते हैं वो dead होते हैं। इसका टफ होने का जो रीजन होता है वो lignin होता है। जो sclerenchyma होता है तो उसमें जो सेल वॉल्स होते हैं उसके आसपास में lignin का डिपोजिशन हो जाता है। lignin के डिपोजिशन होने के कारण क्या होता है, यह बहुत ही हार्ड हो जाता है। Sclerenchyma जो होता है वो हार्ड stems में पाया जाता है। स्टेम में जो vascular bundle होता है उसके चारों तरफ पाया जाता है। ठीक है, vascular bundle के चारों तरफ पाया जाता है। इसके अलावे जो लीव होता है, लीफ के जो वेंस होता है उसमें भी पाया जाता है। इसका एक और कार्य होता है हार्ड सीड का कवरिंग बनाना। कुछ सीड्स जिसका हार्ड कवरिंग होता है उसके निर्माण में भी sclerenchyma मदद करता है, जैसे नट्स। ठीक है, नट्स के निर्माण में sclerenchyma मदद करता है। इसका मेन जो फंक्शन होता है वो क्या होता है? प्रोवाइड्स स्ट्रेंथ। ये स्ट्रेंथ प्रदान करता है, plants को स्ट्रेंथ प्रदान करता है। अब हम थोड़ा Parenchyma, collenchyma और sclerenchyma में डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। Parenchyma क्या होता है? लाइव होता है, ये सॉफ्ट होता है। ठीक है, कभी-कभी इसमें chlorophyll भी पाया जाता है। जो collenchyma होता है इसमें सेल तो living होता है लेकिन थोड़ा इसमें प्रोटोप्लाज्म में कमी आ जाती है। ठीक है, न्यूक्लियस जो होता है वो साइड में आ जाता है, इसका जो न्यूक्लियस होता है वो बीच में होता है। ठीक है, sclerenchyma जो होता है वो dead सेल होता है और इसमें सेल के चारों तरफ लिग्निन का डिपोजिशन हो जाता है। Collenchyma और collenchyma और sclerenchyma में डिफरेंस क्या होता है कि इसमें स्लाइटली लिग्निन का डिपोजिशन होता है, लेकिन sclerenchyma में क्या होता है, चारों तरफ ज़्यादा मात्रा में लिग्निन का डिपोजिशन हो जाता है। ठीक है, इसके बाद हम थोड़ा जान लेते हैं epidermis के बारे में। Epidermis क्या होता है? जनरली जो प्लांट है उसका ऊपरी सतह जो होता है वो epidermis के कारण बनता है। अगर हम लीफ की बात करें तो लीफ जो होता है, लीफ का ऊपरी सतह भी epidermis का बना होता है और उसमें एक खास structure होता है जिसे स्टोमाटा कहा जाता है। स्टोमाटा क्या होता है? एक दो किडनी जैसा structure से घिरा हुआ structure होता है जिसके बीच में पोर्स होता है और इसी पोर्स से ट्रांसपायरेशन की क्रिया होती है। ठीक है, क्या होता है? ट्रांसपायरेशन की क्रिया होती है। इसके द्वारा क्या होता है? लॉस ऑफ वाटर। जैसे क्या होता है, plants जो होता है वो रूट से वाटर का एब्जॉर्प्शन करता है और वाटर के एब्जॉर्प्शन के बाद क्या होता है, वो जाइलम के द्वारा plants के डिफरेंट पार्ट्स तक जाता है और डिफरेंट पार्ट तक जाने के बाद लास्टली वो कहाँ जाता है, लीफ तक जाता है। और लीफ में जाने के बाद क्या होता है, एक्स्ट्रा जो वाटर होता है वो ट्रांसपायरेशन की क्रिया द्वारा क्या होता है, वेपर बन के एटमॉस्फेयर में चला जाता है। ठीक है, यानी कि ये जो स्टोमाटा होता है एक गैस के एक्सचेंजेज में मदद करता है। ठीक है, स्टोमाटा क्या करता है, गैस के एक्सचेंज में भी मदद करता है और ट्रांसपायरेशन में भी मदद करता है। इसके बाद है रूट, रूट में जो epidermis होता है वो क्या करता है, वाटर एब्जॉर्प्शन में मदद करता है, ठीक है। रूट में जो epidermis होता है उसमें हेयर लाइक structure होता है, बाल के जैसा structure होता है। तो वो जो बाल के जैसा structure होता है वो क्या करता है, सरफेस एरिया को बढ़ाने में मदद करता है। जैसा कि हमने देखा कि जो रूट है उसका मेन कार्य क्या होता है, वाटर एब्जॉर्प्शन। अगर सिंगल रूट रहे तो क्या होगा, इससे भी वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा, लेकिन अगर इसमें हेयर्स पाया जाएगा तो हेयर्स पाया, पाया जाएगा तो क्या होगा, इसमें तो ये तो सरफेस एरिया है, इसके अलावा इसमें ये जो हेयर्स है इसके चारों तरफ भी एक सरफेस एरिया का की प्राप्ति जाती है, तो इससे क्या होगा कि ज़्यादा वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा। नेक्स्ट है डेजर्ट प्लांट्स। तो डेजर्ट प्लांट, डेजर्ट प्लांट्स में जो epidermis होता है, ठीक है, epidermis होता है उसके ऊपर वैक्सी कोटिंग होता है, ठीक है, वैक्सिंग यानी कि मोम के जैसा कोटिंग होता है, और वो किससे बना होता है, वो क्यूटिन का बना होता है। तो वैक्सिंग कोटिंग होने का बेनिफिट क्या होता है कि यह ट्रांसपायरेशन को प्रिवेंट कर देता है, ट्रांसपायरेशन की क्रिया को रोक देता है। कैसे रोकता है कि अगर इसका लीफ है या फिर तना है तो इसके ऊपर अगर वैक्स का लेयर बना दिया जाएगा तो क्या होगा, वाटर इसे जल्दी लॉस नहीं कर पाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कॉर्क। तो कॉर्क क्या होता है कि जब प्लांट ग्रो करता है, जब पुराना हो जाता है तो क्या होता है, इसके प्रोटेक्टिव Tissue में कुछ चेंजेज आते हैं, ठीक है, कुछ चेंजेज आते हैं। अब इसमें क्या होता है कि जो कॉर्टेक्स होता है, कॉर्टेक्स में उपस्थित सेकेंडरी मेरिस्टेम वही बाद में क्या होता है, कॉर्क का निर्माण करता है, ठीक है। एक और पॉइंट याद रखना है, सुबेरिन। इसमें जो कॉर्क होता है, कॉर्क में सुबेरिन पाया जाता है। सुबेरिन का मेन कार्य क्या होता है, prevents impervious to gases and waters, ठीक है, ये impervious, impervious to gases and water होता है। यहाँ पर आप स्टोमाटा का structure देख सकते हैं। इसमें क्या है, किडनी का दो डबल किडनी शेप structure से घिरा हुआ एक structure है, इसके बीच में एक होल पाया जाता है और इसके चारों तरफ जो ये स्टोमाटा है इसके चारों तरफ एक गार्ड सेल पाया जाता है जो उसको सुरक्षा प्रदान करता है। नेक्स्ट है कॉम्प्लेक्स permanent tissue. तो कॉम्प्लेक्स permanent tissue क्या होता है कि इसमें more than one type of cell पाया जाता है, ठीक है।
कॉम्प्लेक्स permanent tissue मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम जो होता है यूनिडायरेक्शनल होता है और फ्लोएम जो होता है वो बाईडायरेक्शनल होता है। तो यूनिडायरेक्शनल और बाईडायरेक्शनल कहने का क्या मतलब होता है? जो जाइलम होता है वो वाटर के फ्लो में मदद करता है, ठीक है, वाटर के फ्लो में मदद करता है, यानी कि रूट के द्वारा वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है और वो प्लांट के सूट तक जाता है, यानी कि तना और पत्तियों तक जाता है, ठीक है, यानी कि वो सिर्फ एक डायरेक्शन में वाटर का फ्लो करता है। लेकिन जो फ्लोएम, फ्लोएम होता है तो फ्लोएम क्या करता है, food का ट्रांसपोर्ट में मदद करता है। अब क्या है, मान लेते हैं कि ये प्लांट है, ठीक है, अब ये जो डाल है इसमें जो लीफ है इसके द्वारा भी food का फॉर्मेशन होगा, ठीक है, food का जो फॉर्मेशन होगा तो क्या करेगा, ये food को प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचाने में मदद करेगा। तो क्या होगा, ये ऊपर की ओर भी भेजेगा और नीचे की ओर भी भेजेगा, यानी कि इसका जो ट्रांसपोर्टेशन की क्रिया होती है वो बाई डायरेक्शनल होता है, ठीक है। थोड़ा सा हम इस फिगर को देख लेते हैं, आगे आपको इस फिगर के बारे में जाने में आसानी होगी। ये क्या है, ये क्रॉस सेक्शन लिया गया है, स्टेम का क्रॉस सेक्शन है। तो स्टेम के क्रॉस सेक्शन का जब हम स्टडी करेंगे तो उसमें क्या-क्या पाया जाता है। जो स्टेम होता है या फिर कोई भी तना होता है उसका जो बाहरी लेयर होता है वो epidermis का बना होता है, ठीक है। इसके बीच में एक vascular bundle होता है, vascular bundle जो होता है वो जाइलम और फ्लोएम का बना होता है, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम जो होता है उसके बीच में एक, एक तरह का Tissue पाया जाता है जिसे cambium कहा जाता है, ठीक है। दो vascular bundle है, दो vascular bundle के बीच में भी एक Tissue पाया जाता है जिसे कॉर्टेक्स कहा जाता है, ठीक है। आगे इसको हम थोड़ा और समझेंगे डिटेल्स में। अब हम जाइलम्स के बारे में जानते हैं। जाइलम जो होता है मुख्य रूप से चार प्रकार के सेल से बना होता है। क्या क्या होता है, ट्रैकिड्स, वेसल्स, जाइलम Parenchyma और जाइलम फाइबर्स। तो सबसे पहले ट्रैकिड्स एंड वेसल्स के बारे में जानते हैं। तो ट्रैकिड्स एंड वेसल्स जो होते हैं उसका थिक वाल होता है। इसमें क्या होता है, ये मैच्योरिटी के बाद जब ये मैच्योर होते हैं तो dead सेल में कन्वर्ट हो जाते हैं। ट्रैकिड्स एंड वेसल्स जो होता है वो ट्यूबुलर structure होता है। क्या होता है, ट्यूबुलर, ट्यूब के जैसा structure होता है। एंड यही जो ट्रैकिड्स एंड वेसल्स है यही वाटर के ट्रांसपोर्ट्स में मदद, वाटर एंड मिनरल्स के ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है, ठीक है।
इसमें जो जाइलम Parenchyma है, तो जैसा कि हमने ऊपर देखा था Parenchyma का मेन कार्य क्या होता है, स्टोरेज ऑफ food, यानी कि जाइलम Parenchyma क्या करता है, food के स्टोरेज में मदद करता है। नेक्स्ट है जाइलम फाइबर्स। तो जाइलम फाइबर्स, इसमें फाइबर है और ये एक dead सेल होता है, ठीक है। तो ये मुख्य रूप से क्या करेगा, सपोर्ट प्रदान करेगा, ठीक है। नेक्स्ट है फ्लोएम। फ्लोएम भी चार प्रकार के सेल से मिलकर बना होता है। कौन कौन सेल है, तो सबसे पहला है sieve cell, sieve tube, companion cell और फ्लोएम फाइबर्स, ठीक है। Phloem fibres and phloem, sorry ये पांच प्रकार का सेल से मिलकर बना होता है। तो सीव ट्यूब जो होता है वो ट्यूब जैसा structure होता है और इसमें परफोरेटर यानी कि छिद्रित वाल होता है। फ्लोएम जो होता है food के ट्रांसपोर्ट के food के ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक, तो लीफ से अदर पार्ट ऑफ plants. इसमें एक चीज़ ध्यान रखना है कि except plant fibre, phloem fibres, other phloem cells are living cells, यानी कि जो फ्लोएम है इसमें फ्लोएम फाइबर है वो dead सेल है, बाकी जो भी है वो living सेल है, ठीक है, जीवित सेल है, ठीक है। अब इसमें हमने क्या देखा, सीव सेल जाना। सीव सेल, सीव सेल क्या होता है, एक तरह का सेल है जो छानने का कार्य करता है, ठीक है। सीव ट्यूब है जो ट्रांसपोर्टेशन में यानी food मटेरियल्स के ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है। कंपेनियन सेल इसमें सहयोग करता है। फ्लोएम फाइबर्स जो है इसको सपोर्ट प्रदान करता है, मैकेनिकल सपोर्ट, जो कि ये dead सेल है इसलिए मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करता है। और फ्लोएम Parenchyma क्या है, Parenchyma food के स्टोरेज में मदद करता है, ठीक है। तो इस तरह से फ्लो फ्लोएम के बारे में आपने जाना। नेक्स्ट है cambium. तो cambium के बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। जैसा कि ऊपर आपको बताया गया है cambium क्या होता है कि जो vascular bundle होता है, vascular bundle में मुख्य रूप से क्या होता है, जाइलम और फ्लोएम होता है। जाइलम को वुड भी कहा जाता है और फ्लोएम को बास्ट कहा जाता है। तो जाइलम और फ्लोएम जो होता है उसके बीच में एक Tissue होता है जिसे cambium कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कॉर्टेक्स। तो कॉर्टेक्स क्या होता है, जैसा कि स्टेम जो होता है, स्टेम में बहुत सारे vascular bundle होता है, यानी कि बहुत सारे जाइलम और फ्लोएम्स का बंडल होता है। तो दो vascular bundle के बीच में कुछ Tissues पाए जाते हैं, इसको क्या कहा जाता है, कॉर्टेक्स कहा जाता है, ठीक है। अब हम animal tissue के बारे में स्टडी करते हैं।
Animal tissue on the basis of function. Function के आधार पे जो एनिमल Tissues है वो एपिथेलियल Tissue होता है, कनेक्टिव Tissue, मस्कुलर Tissue और नर्वस Tissue. यानी कि मुख्य रूप से हम चार प्रकार के Tissues के बारे में स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम एपिथेलियल Tissue के बारे में जानते हैं। एपिथेलियल Tissue क्या होता है? ये कवरिंग और प्रोटेक्टिव Tissue के जैसा कार्य करता है। ठीक है, ऐसा Tissue जो कवरिंग और प्रोटेक्शन का काम करता है, इसे क्या कहा जाता है? एपिथेलियल Tissue कहा जाता है। यानी कि ये मुख्य रूप से अपर लेयर पे पाया जाएगा, या तो बॉडी का कवरिंग का कार्य करेगा या फिर कुछ ऑर्गन है उसके कवरिंग का कार्य करेगा। ठीक है, इसके साथ साथ ये प्रोटेक्शन का भी कार्य करता है। इसका एक और फंक्शन होता है रेगुलेटिंग एक्सचेंजेस। जैसे कुछ सबस्टांस है, कुछ मिनरल्स या फिर कुछ हार्मोन्स, उसके एक्सचेंज में भी एपिथेलियल Tissue मदद करता है। एपिथेलियल Tissue के सेल के स्ट्रक्चर के आधार पे जो एपिथेलियल Tissue है वो अलग अलग प्रकार के पाया जाता है। जैसे स्क्वेमस एपिथेलियम, स्क्वेमस एपिथेलियम जो होता है उसमें जो सेल्स होता है वो फ्लैट फॉर्म में पाया जाता है, क्यूबॉइडल में क्यूब फॉर्म में पाया जाता है, स्ट्रेटिफाइड में क्या होता है कि परतदार सेल्स पाया जाता है, और क्यूबॉइडल, क्यूबॉइडल एपिथेलियम में क्या होता है कि क्यूबॉइड के फॉर्म में पाया जाता है। तो सबसे पहले हम स्क्वेमस एपिथेलियम के बारे में जानते हैं। स्क्वेमस का मतलब क्या होता है? स्क्वेमा का मतलब होता है स्केल्स ऑफ स्किन। ठीक है, स्क्वेमस एपिथेलियम जो होता है उसमें सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन के जैसा नेचर होता है, यानी कि वो लिमिटेड सबस्टांस को पार करने के लिए अलाउ करता है। ठीक है, जो स्क्वेमस एपिथेलियम है मुख्य रूप से कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो lining of blood vessels and lining of lung alveoli. Squamous epithelium जैसा कि हमने बताया कि ये जो होता है फ्लैट सेल्स होता है, यानी कि पतले सेल्स होते हैं। तो पतले सेल्स कहाँ पाए जाएंगे? जहाँ पे एक्सचेंज की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो जैसे ब्लड सेल्स, ब्लड वेसल्स, तो ब्लड वेसल्स में क्या होता है? ब्लड का फ्लो होता है। तो ब्लड का फ्लो होता है तो उसमें ब्लड के फ्लो के साथ क्या-क्या होता है कि ब्लड से कुछ मिनरल्स बॉडी के अन्य पार्ट्स में जाता है और अन्य पार्ट से कुछ सबस्टेंस ब्लड में आते हैं। इसके साथ ही ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन, कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन, मतलब ब्लड से मसल्स और मसल से ब्लड में होता है। तो इसके लिए क्या चाहिए? एक पतला लेयर होना चाहिए जिससे आसानी से ट्रांसपोर्टेशन की एक्सचेंज की क्रिया हो सके। ठीक है, इसी के साथ लंग एल्वियोलाई, लंग एल्वियोलाई में क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है। तो उसमें भी क्या है, एक पतले लेयर की आवश्यकता होती है। और पतले लेयर की आवश्यकता क्यों होती है? ताकि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आसानी से एक्सचेंज हो सके, ठीक है। तो ऐसे पार्ट्स में स्क्वेमस एपिथेलियम पाया जाता है। नेक्स्ट है stratified, stratified squamous epithelium. Stratified करने का मतलब क्या हुआ? परतदार। तो परतदार स्क्वेमस एपिथेलियम की आवश्यकता कहाँ होगी? वैसा स्थान जहाँ पे वियर एंड टीयर यानी कि टूटने फूटने की क्रिया होती है, जिससे मुख्य रूप से हमारा स्किन, ठीक है, हमारे स्किन में हमेशा चोट रखते लगता है, जलता है, कटता है, फटता है, तो इन सब जगह पे क्या होता है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम की आवश्यकता होती है। क्यों? क्योंकि अगर सिंगल स्किन रहेगा, अगर सिंगल लेयर रहेगा, अगर किसी कारण से अगर चोट लग गया, कट गया, फट गया, तो क्या होगा कि नीचे का पार्ट डायरेक्ट ऊपर की ओर आ जाएगा। तो इन सब प्रभाव से बचाने के लिए क्या होता है कि उसमें परतदार लेयर होता है। एक स्किन अगर टूट फूट गया तो नेक्स्ट लेयर बचा हुआ रहेगा और जल्दी ही एक और नया लेयर का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कॉल्यूमनर एपिथेलियम। तो कॉल्यूमनर कहने का मतलब क्या हुआ कि पिलर लाइक structure, ठीक है। तो पिलर लाइक structure है, तो ऐसा structure कहाँ पाया जाता है? जहाँ पे एब्जॉर्प्शन और सिक्रीशन की आवश्यकता होती है, ठीक है। जहाँ पे एब्जॉर्प्शन की आवश्यकता होगी तो ऐसा structure चाहिए जिसमें स्टोर करने की क्षमता हो। तो कॉलम की जैसा अगर structure रहेगा तो क्या होगा कि उसमें स्टोर करने की क्षमता होगी। अगर सिक्रीशन, तो सिक्रीशन तब होगा जब उसमें कुछ सबस्टेंस स्टोर होगा। तो स्टोर होने के, के लिए क्या चाहिए कि क्यूबिकल जैसा structure चाहिए, बड़ा सा structure चाहिए। तो ऐसा structure जहाँ पे एब्जॉर्प्शन की क्रिया हो और सिक्रीशन की क्रिया हो, उन स्थानों पे कोल्यूमनर एपिथेलियम पाया जाता है। जैसे रेस्पिरेटरी ट्रैक, ठीक है, रेस्पिरेटरी ट्रैक हो गया। इसके अलावा ठीक है, रेस्पिरेटरी ट्रैक, तो क्या है रेस्पिरेटरी ट्रैक? जैसे कि सिंपली हम मान लेते हैं कि हमारा जो ट्रैकिया है तो वहाँ पे क्या है, म्यूकस का सिक्रीशन होता है। तो चूंकि वहाँ पे म्यूकस का सिक्रीशन होता है तो म्यूकस का सिक्रीशन कब होगा? जब वहाँ पे स्टोर करने का स्थान होगा, ठीक है। इसके अलावा एक और है कि जो कॉल्यूमनर एपिथेलियम होता है उसमें सीलिया पाया जाता है। तो सीलिया क्या होता है कि सीलिया इस तरह का हेयर लाइक structure होता है, ठीक है। तो हेयर लाइक structure होने से क्या फायदा होगा, क्योंकि इसमें एब्जॉर्प्शन करना है, ठीक है, एब्जॉर्प्शन करना है। तो अगर सरफेस एरिया ज़्यादा रहेगा तो ज़्यादा एब्जॉर्प्शन होगा, सरफेस एरिया कम रहेगा तो कम एब्जॉर्प्शन होगा। तो इस प्रकार का जो एपिथेलियम होता है उसमें सीलिया लाइक structure भी पाया जाता है। नेक्स्ट है ये जो क्यूबॉइडल एपिथेलियम है, तो क्यूबॉइडल एपिथेलियम जो होता है इसका जो एक और काम होता है कि मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करना। सॉरी, नेक्स्ट हम देखते हैं क्यूबॉइडल एपिथेलियम। तो क्यूबॉइडल एपिथेलियम क्या है कि क्यूबॉइडल एपिथेलियम जो होता है इसका मेन फंक्शन क्या होता है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करना। ठीक है, तो मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करे यानी कि सपोर्ट प्रदान करना, तो वो थोड़ा ऐसा होना चाहिए कि गद्देदार होना चाहिए, मोटा होना चाहिए, यानी कि क्यूब के फॉर्म में वो रहेगा। तो क्यूब के फॉर्म में यानी कि मैकेनिकल सपोर्ट, तो ऐसा ऑर्गन जो ज़्यादा डेलिकेटेड हो उसका प्रोटेक्शन के लिए इस प्रकार के सेल्स की आवश्यकता होती है, जैसे किडनी। ठीक है, किडनी के ट्यूब्यूल्स, सेलिब्री ग्लैंड, इस सब के प्रोटेक्शन के लिए क्यूबॉइडल एपिथेलियम की आवश्यकता होती है। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि क्यूबॉइडल एपिथेलियम जो होता है उससे सिक्रेशन और एब्जॉर्प्शन की क्रिया भी हो सकती है। ठीक है, इसमें हम कुछ और लेयर के बारे में जान लेते हैं। जैसे कुछ डेलिकेटेड ऑर्गन्स है उसमें कवरिंग पाया जाता है। ठीक है, तो उस कवरिंग्स का नाम याद रख लेते हैं। हार्ट जो है, हार्ट का पेरिकार्डियम कहा जाता है, लंग के कवरिंग को प्लूरा कहा जाता है, एब्डोमिनो पेल्विक इसके कवरिंग को विसरा कहा जाता है। ठीक है, इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है ग्लैंडुलर एपिथेलियम। तो ग्लैंडुलर एपिथेलियम सिंपल होता है कि जहाँ पे ग्लैंड्स, जैसे कि इंडोक्राइन ग्लैंड ये सब जो होगा, तो जनरली कोल्यूमनर टाइप का स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, नेक्स्ट है कनेक्टिव Tissue. तो कनेक्टिव Tissue नाम से ही पता चलता है कनेक्टिविटी का कार्य करता है। तो जो कनेक्टिव Tissue होता है, कनेक्टिव Tissue जो होता है मुख्य रूप से तीन कंपोनेंट से मिलकर बना होता है। ठीक है, पहला होता है सेल, दूसरा होता है प्रोटीन फाइबर्स एंड थर्ड जो होता है एमॉर्फस ग्राउंड सबस्टांस। मुख्य रूप से अगर कहा जाए तो कनेक्टिव Tissue जो होता है दो पार्ट से बना होता है, पहला होता है सेल और दूसरा होता है मैट्रिक्स। ये जो प्रोटीन फाइबर्स और एमॉर्फस ग्राउंड सबस्टांस होता है, इन दोनों को मिला के मैट्रिक्स कहा जाता है। ठीक है, अभी हम कनेक्टिव Tissue में पहला जो कनेक्टिव Tissue पढ़ते हैं ब्लड के बारे में पढ़ते हैं। तो ब्लड क्या होता है? ब्लड एक प्रकार का कनेक्टिव Tissue होता है। तो उसमें जो मैट्रिक्स होता है उसको प्लाज्मा कहा जाता है, और जो सेल होता है वो इसमें तीन प्रकार का, ब्लड में तीन प्रकार का सेल होता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। आरबीसी यानी कि रेड ब्लड कॉर्पसल्स, डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स और थर्ड प्लेटलेट्स।
ये जो प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा मुख्य रूप से प्रोटीन, साल्ट और हार्मोन से मिलकर बना होता है। ठीक है, ब्लड का जो काम होता है मुख्य रूप से क्या काम होता है? Transportation of gases, digestive food, hormones and waste materials to different parts of body. ठीक है, वेस्ट, वेस्ट मटेरियल को कहा जाए तो from different parts of body होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है बोन। तो बोन भी एक तरह का कनेक्टिव Tissue है। बोन में जो सेल होता है वो दो प्रकार का होता है, ओस्टियोब्लास्ट और ओस्टियोसाइट। ठीक है, इसमें जो मैट्रिक्स होता है, मैट्रिक्स ओसिन प्रोटीन का बना होता है। ऐसा माना जाता है कि जो मैट्रिक्स है उसमें 95% कोलेजन पाया जाता है। बोन जो होता है वो दो प्रकार का होता है, कॉम्पैक्ट बोन और स्पॉन्जी बोन। तो पहले हम, पहले हम कॉम्पैक्ट बोन के बारे में जानते हैं। कॉम्पैक्ट बोन जो होता है वो हार्ड बोन होता है। तो इसको हम थोड़ा सा डिटेल से देखते हैं। कॉम्पैक्ट बोन जो होता है बहुत सारे यूनिट्स से मिलकर बना होता है। ठीक है, बहुत सारे सिलिंड्रिकल यूनिट्स से मिलकर बना होता है। इसे क्या कहा जाता है? ओस्टियोन कहा जाता है। ठीक है, ओस्टियोन कहा जाता है। एक सिंगल ओस्टियोन का जब हम स्टडी करेंगे तो सिंगल ओस्टियोन के बारे में स्टडी करेंगे तो उसका जो सेंट्रल पार्ट होता है उसमें एक हैवर्सियन कैनाल होता है। क्या होता है? हैवर्सियन कैनाल होता है। एंड इसमें मुख्य रूप से क्या होता है? ब्लड वेसल्स होता है। ठीक है, आर्टरी और वेन होता है। ठीक है, इसके अलावा इसमें लेकनी होती है, कैनलिकुली होता है और लेमली, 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 लेकनी और कैनलिकुली। तो जो लेमली होता है, सॉरी, जो कैनलिकुली होता है, कैनलिकुली, लेमली और लेकुनी। सबसे पहले लेकुनी के बारे में जानते हैं। लेकुनी जो क्या होता है, जैसा कि जो बोन है, बोन ओस्टियोसाइट से मिलकर बना होता है। तो जो ओस्टियोसाइट होता है वो एक खास तरह का, खास तरह का संरचना में फिक्स होता है। तो जिस संरचना में फिक्स होता है उसी को लेकुनी कहा जाता है। ठीक है, लेमली क्या होता है, जो ये ओस्टियोन, बोन का जो यूनिट ओस्टियोन है उसके चारों तरफ एक लेयर होता है जिसे लेमली कहा जाता है। ठीक है, कैनलिकुली, कैनलिकुली क्या होता है, कैनलिकुली जो होता है एक तरह का स्मॉल चैनल होता है। ठीक है, स्मॉल चैनल होता है। स्मॉल चैनल कैसा होता है, तो रेडिएट्स फ्रॉम लेकुनी। ये जो लेकुनी है, ठीक है, लेकुनी से हैवर्सियन कैनाल के तरफ, लेकुनी से हैवर्सियन कैनाल, ठीक है, लेकुनी से हैवर्सियन कैनाल की तरफ इस तरह से चैनल का निर्माण करता है। ठीक है, आगे क्लास में आप लोग इसका डिटेल से स्ट्रक्चर स्टडी करेंगे।
आगे है सेल्स। तो जो बोन होता है, बोन में ऑस्टियोसाइट और ऑस्टियोब्लास्ट दो प्रकार का सेल्स पाया जाता है। इसका जो मैट्रिक्स होता है वो हार्ड होता है। तो मैट्रिक्स का हार्ड होने का रीजन क्या होता है कि इसमें कैल्शियम और फास्फोरस दो तरह के कंपाउंड पाए जाते हैं, दो तरह के एलिमेंट्स पाए जाते हैं, सॉरी, ठीक है, एलिमेंट्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट है स्पॉन्जी। स्पॉन्जी बोन क्या होता है? इसको कैंसेलियस बोन भी कहा जाता है। यह मुख्य रूप से कहाँ पाया जाता है? बोन मैरो में पाया जाता है। और बोन मैरो कहाँ पाया जाता है? तो हमारे बॉडी का जो लॉन्ग बोन्स होता है, लॉन्ग बोन्स जो होता है वो होल के जैसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, हॉलो स्ट्रक्चर होता है और बीच में उसका सॉफ्ट पार्ट होता है जिसे बोन मैरो कहा जाता है, ठीक है, बोन मैरो कहा जाता है। यहीं पे ब्लड का फॉर्मेशन होता है और इसमें एक स्पंजी पार्ट होता है, इसे क्या कहा जाता है? स्पंजी बोन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है कार्टिलेज। तो हमारा बॉडी जो होता है, बॉडी में स्केलेटन सिस्टम होता है। स्केलेटन सिस्टम करने का मतलब क्या होता है कि हमारे बॉडी को स्ट्रक्चर प्रदान करता है। तो स्ट्रक्चर प्रदान करने के लिए एक तो बोन की आवश्यकता होती है और कुछ सॉफ्ट स्ट्रक्चर होता है तो उसके लिए कार्टिलेज की आवश्यकता होती है। जैसे नोज, ईयर, ईयर का जो पिन्ना है जो बाहर से हमें दिखता है, ट्रैकिया, लैरिंग्स, ये सब जो है सॉफ्ट पार्ट होता है, सॉफ्ट पार्ट, सॉफ्ट टाइप का स्ट्रक्चर होता है, तो इसके लिए कार्टिलेज की आवश्यकता होती है, ठीक है। जो कार्टिलेज होता है इसमें दो प्रकार का सेल होता है, कॉन्ड्रियोब्लास्ट और कॉन्ड्रियोसाइट, ठीक है। इसमें जो प्रोटीन होता है, मैट्रिक्स जो होता है वो कॉन्ड्रिन प्रोटीन का बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट है एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू। तो एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू क्या है, ये कहाँ पाया जाता है? तो found between skin and muscles, ठीक है, मसल्स और स्किन के बीच में पाया जाता है। Around blood vessels, blood vessels के चारों तरफ पाया जाता है, नर्व्स के चारों तरफ पाया जाता है और बोन मैरो में भी पाया जाता है, ठीक है। इसका काम क्या होता है? Fill the space inside organs. जो ऑर्गन्स होता है उसके अंदर जो स्पेस होता है उसे फिल करने का कार्य करता है। तो उसके अंदर फिल करने का कार्य होता है, तो इसमें क्या होता है, एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू जो होता है वो क्या होता है, स्पंजी टाइप का स्ट्रक्चर होता है, तो कुछ ये सपोर्ट भी प्रदान करता है, ठीक है। इंटरनल सपोर्ट, बहुत तरह का इंटरनल सपोर्ट यह प्रदान करता है। इसके साथ ही ये रिपेयर ऑफ टिश्यू, टिश्यू के रिपेयर में भी मदद करता है, ठीक है।
नेक्स्ट है एडिपोज Tissue. तो एडिपोज Tissue क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं फैट ड्रॉपलेट्स है और न्यूक्लियस है। तो आगे जब देखेंगे तो आपको समझ में आएगा क्या होता है एडिपोज Tissue. एडिपोज Tissue क्या होता है, एडिपोज Tissue जो होता है वो किससे बना होता है, तो एडिपोसाइट नामक सेल से बना होता है। इसका मेन फंक्शन क्या होता है, storage of energy. Adipose tissue क्या करता है, एनर्जी को स्टोर करता है। किस फॉर्म में, तो फैट के फॉर्म में। एडिपोज Tissue यानी कि फैट का स्टोरेज करने का काम कौन करता है, एडिपोज Tissue करता है। क्योंकि फैट एक कुशन के जैसा स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है, यानी कि जो एडिपोज Tissue होता है वो कुशन के जैसा स्ट्रक्चर बनाता है। एक बात और ध्यान रखना है कि जो ये फैट होता है वो हीट का बैड कंडक्टर होता है, ठीक है, इसलिए हमारे बॉडी को इंसुलेट करने के लिए भी एडिपोज Tissue का प्रयोग किया जाता है। हमारी बॉडी में जो हीट है, ठीक है, हमारे बॉडी के अंदर हीट होता है, अगर कोई इंसुलेटर हमारे बॉडी के चारों तरफ नहीं रहेगा तो क्या होगा, हमारे बॉडी से पूरा हीट बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो इससे बचाने के लिए एक इंसुलेटर की आवश्यकता होती है और ये जो इंसुलेटर है वो एडिपोज Tissue से बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट है मस्कुलर Tissue. तो मस्कुलर Tissue क्या होता है, यानी कि मसल्स, ठीक है, मसल्स, मस्कुलर Tissue. तो मस्कुलर Tissue जो होता है उसमें जो सेल्स होता है वो मायोसाइट कहलाता है, ठीक है, मायोसाइट। और इसमें जो प्रोटीन होता है वो मायोसिन प्रोटीन होता है। यह एक कंट्रेक्टाइल प्रोटीन होता है, ठीक है, यानी कि इसमें कंट्रैक्ट करने की, कंट्रैक्शन की क्षमता होती है। इसमें कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की जो क्षमता होती है इसी के कारण ये मूवमेंट में मदद करता है। क्या करता है, मूवमेंट में मदद करता है। अब ये जो मस्कुलर Tissue होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है वॉलेंट्री और दूसरा होता है इनवॉलेंट्री, ठीक है। तो वॉलेंट्री मसल्स जो होता है उसको स्केलेटल मसल्स भी कहा जाता है। वॉलेंट्री कहने का मतलब क्या हुआ कि ऐसा मसल्स जिसपे हमारी इच्छा का कंट्रोल हो, तो जिसपे हमारी इच्छा का कंट्रोल होगा उसको वॉलेंट्री मसल्स कहेंगे। क्योंकि हमारा जो स्केलेटन सिस्टम है, मैक्सिमम स्केलेटन सिस्टम पे हमारे इच्छा की, इच्छा का कंट्रोल होता है, हमारे इच्छा के अनुसार हमारा स्केलेटन सिस्टम काम करता है, ठीक है, इसलिए इसे स्केलेटन मसल भी कहा जाता है। ये जो स्केलेटल मसल है, ठीक है, ये जो स्केलेटल मसल है यानी कि वॉलेंट्री मसल है, इसमें alternate light and dark bands पाया जाता है, ठीक है। इसके लिए इसे स्ट्रेटिएटेड मसल भी कहा जाता है, ठीक है, स्ट्रेटिएटेड मसल भी कहा जाता है।
आगे the cell of this tissue is are long. Cell जो होता है इस Tissue का क्या होता है? लॉन्ग होता है, सिलिंड्रिकल होता है, अनब्रांच्ड होता है और मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है। ठीक है, इस पॉइंट को याद रखना है कि जो वॉलेंट्री Tissue होता है इसमें जो सेल्स पाए जाते हैं वो लॉन्ग होते हैं, सिलिंड्रिकल होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं और मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं। ठीक है, मल्टी न्यूक्लिएटेड यानी कि बहुत सारे उसमें न्यूक्लियस पाए जाते हैं। नेक्स्ट है अनस्ट्रिएटेड मसल्स। स्ट्रिएटेड मसल्स का हमने स्टडी किया, अब है अनस्ट्रिएटेड मसल्स यानी कि इनवॉलेंट्री मसल्स। तो इनवॉलेंट्री मसल्स जिस पे हमारी इच्छा का कंट्रोल नहीं होता है। ठीक है, तो ये जो मसल्स होता है ये स्मूथ मसल्स होता है। ठीक है, ये इनवॉलेंट्री होता है जिस पे हमारी इच्छा का कंट्रोल नहीं होता है। तो हमारे बॉडी का वह पार्ट जिस पर हमारी इच्छा का कंट्रोल नहीं होता है, जैसे कि आई का आइरिस। ठीक है, आई का आइरिस हो गया, फिर यूरेटर, ब्रोंकाई, ये सब जो पार्ट होता है उस पर हमारे इच्छा का कंट्रोल नहीं होता है। तो उन स्थानों में जो मसल्स पाया जाता है उसको अनस्ट्रिएटेड या फिर इनवॉलेंट्री मसल्स कहा जाता है। कार्डियक मसल एक हमारा जो हार्ट है, हार्ट में जो मसल होता है उसको कार्डियक मसल कहा जाता है। यह भी एक तरह का इनवॉलेंट्री मसल्स का एग्जाम्पल होता है। नेक्स्ट है नर्वस Tissue. तो नर्वस Tissue क्या होता है? ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स। ठीक है, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स, ये सब पार्ट जो है वो किससे बना होता है? नर्वस Tissue से बना होता है। और ये जो नर्वस Tissue होता है वो किससे बना होता है? न्यूरॉन से बना होता है। यानी कि जो नर्वस Tissue में सेल्स पर उपयोग में आता है उसको क्या कहा जाता है? न्यूरॉन्स कहा जाता है। न्यूरॉन्स जो होता है उसमें मुख्य रूप से दो पार्ट होता है, एक्सॉन और डेंड्राइट्स। ठीक है, तो एक्सॉन और डेंड्राइट्स क्या होता है? Usually each neuron has single long part called axon. जो सिंगल लॉन्ग पार्ट है इसको एक्सॉन कहा जाता है। मेनी शॉर्ट ब्रांचेज पार्ट्स, जो मेनी शॉर्ट ब्रांचेज पार्ट है इसको डेंड्राइट कहा जाता है। ठीक है, न्यूरॉन का दो पार्ट होता है, एक्सॉन और डेंड्राइट। एक पॉइंट और याद रखना है कि the signals, signal, signals that passes along nerve fibres, जो नर्व फाइबर से जो सिग्नल पास होता है उसको नर्व इंपल्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नर्व इंपल्स कहा जाता है। ठीक है, इसके साथ ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you.